और अब रूसी हमलों के बीच खारकीव पहुंचे राष्ट्रपति जेलेंस्की। बड़ी खबर आपको बता दें, जहां जेलेंस्की ने खारकीव का वीडियो भी जारी किया और जेलेंस्की ने खारकीव के हालात का जायजा लिया.जेलेंस्की ने कहा, रूस ने खारकीव में तबाही मचाई हुई है। पिछले कुछ दिनों में रूस ने खारकीव में भीषण हमलों को अंजाम दिया है और खारकीव में जिस तरीके से अभी तक हमलों को अंजाम दिया गया है उसकी एक एक डिटेल इंफॉर्मेशन tv9 bharatvarsh ने आपको दिखाई और यही वो लोकेशन है जहां पर अब जेलेंस्की खुद हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं। खारकीव का जायजा जेलेंस्की ने लिया है, लेकिन खारकीव में किस तरीके से महाविनाश की शुरुआत पुतिन ने की है उसी बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन आपके सामने, क्योंकि पुतिन का ये एक्शन खारकीव में देखने को मिला, जहां देखिए पचास हजार सैनिक खारकीव भेजे गए, उत्तरी खारकीव से घेरेबंदी की गई और तीस हजार सैनिकों ने हमलों को अंजाम दिया है। ये बहुत क्रूशियल इंफॉर्मेशन है क्योंकि ये इसकी वजह भी समझ लीजिए, जहां बेलगोरोद पर हमले का बदला लिया गया है और बेलगोरोद पर ही विदेशी हथियारों से कीव के अटैक को लेकर भी बड़ी खबरें आई हैं। हालांकि क्रीमिया को भी निशाना बना रहा है यूक्रेन, ये एक और बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है और उसी के तहत अब आगे सवाल करने से पहले समझिए जरूरी बात कि खारकीव पर कब्जा जिस तरीके से रूस करना चाहता है और खारकीव में कई जगह पर रूसी सेना जिस मजबूती के साथ आज है, मनीष सवाल इस आधार पर कि यही खारकीव जिसको लेकर अभी तक हम चर्चा कर रहे थे, यह भी एक बहुत स्ट्रैटेजिकल मूव था जिसके तहत हम ये समझ पाए कि खारकीव से किस तरीके से कब्जा और खारकीव में इन ऑपरेशंस को अंजाम देते हुए आगे बढ़ने की कोशिश रूस कर रहा है।
अब बिल्कुल देखिए, खारकीव यूक्रेन का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। बहुत सारे भारतीय छात्र वहां पर पढ़ाई करते थे और आज की तारीख में देखिए, जब से रूस ने अपना ऑफेंसिव अटैक शुरू किया है, खारकीव की कितनी तबाही हो रही है। खुद जेलेंस्की दिखा रहे थे कि कितनी तबाही हो रही है। अब दो हफ्ते के बाद स्विट्जरलैंड में एक पीस समिट होना है जिसमें यूक्रेन और तमाम पश्चिमी देश मिलकर डिसाइड करेंगे क्या करना है, जंग को आगे बढ़ाना है या फिर जंग को रोकना है। इस बीच में पुतिन को पता है कि कोई अंतिम फैसला हो उससे पहले जितना हो सके खारकीव पर अपना कब्जा कर लिया जाए, क्योंकि खारकीव पर एक बार कब्जा होने के बाद बेलगोरोद, कुर्स्क, कृष्णोदार जैसे इलाके सुरक्षित हो जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ कल के दिन में मान लीजिए युद्ध खत्म होगा तो पुतिन कहेंगे हमारे हिस्से जितना कब्जा था वो हमारे हिस्से रहेगा, इसलिए ज्यादा से ज्यादा कब्जा लेन करने की फिराक में है रूस।
जी। बड़ी बात आपने यहां पर बताई, लेकिन इस बीच एक और खबर है क्योंकि पश्चिमी देशों को रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लवरोव की धमकी को लेकर एक इनपुट है, जहां रूस पर अमेरिकी हथियारों से हमला पश्चिमी देशों की हताशा है। पश्चिमी देश यूक्रेन का इस्तेमाल कर रहे हैं, लवरोव की तरफ से कहा गया रूस के लिए खतरा बना तो पश्चिम देश पर हमला करेंगे, युद्ध में यूक्रेन की हार होगी।